द्विष अप्रीतौ धातु है जो उभयपदी है, और यहाँ पर विदादेर वा सूत्र में विद आकारांत और द्विष धातु को अनविभक्ति के स्थान पर उस आदेश होता है। उस सूत्र के कारण यहाँ पर द्विष धातु आपके बीच में आई है। अब द्विष धातु आपके बीच में आई है, परस्मय पद में हमने प्रयोग पूर्व में सिद्ध कर लिए हैं, आज आत्मने पद के प्रयोग सिद्ध करने जा रहे हैं। इस सूत्र के अंतर्गत अन में उस आदेश विशेष काम है, इसीलिए यहाँ पर ह्यस्तनी के परस्मय पद के प्रयोग ही सिद्ध करके दिखाए हैं। अद्वेट, अदुष्टाम, अदुसन और अदुषी। लेकिन हमें इसके पूरे रूप हमने चलाए वर्तमाना से लेकर ह्यस्तनी तक। अब आज आत्मने पद में दुष धातु के रूप चला रहे हैं। दुष धन ते, सबसे पहला सूत्र लगता है अन विकरण कर्तरी अदादेर लुक विकरण से। ये अदादिगण की धातु होने के कारण दो सूत्र नियमित लगते हैं। अब उसके बाद में हमारी स्थिति है दुष धन ते। अगर ये परस्मय पद में ती होता तो यहाँ सूत्र लगता नामिनस चोपधाया लघु, क्योंकि इसकी उपदा में लघु नामी है, तो यहाँ पर परस्मय पद में गुण हो जाता। लेकिन आत्मने पद है तो सर्वेषामात्मने अनुत्तम अनुत्तमे पंचम्या, इस सूत्र से गुण का निषेध हो जाएगा। नामिनस चोपदाया लघु सूत्र से गुण की प्राप्ति है, पर सर्वेषामात्मने अनुत्तमे पंचम्या सूत्र से गुण का निषेध हो जाएगा। अब गुण का निषेध होने पर हमारे सामने स्थिति है दुष धन ते। यहाँ सकार मूर्धन सकार के सामने तवर्ग है, तो हमारा पुराना सूत्र है तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा। तवर्ग के योग में सकार और टवर्ग हो तो तका तवर्ग के स्थान पर टवर्ग आदेश होता है। तो यहाँ पर ता के स्थान पर टा आदेश हो जाएगा। टा आदेश हो जाएगा तो बनेगा दुष्टे।
दुष्टे प्रयोग सिद्ध हो जाएगा। फिर आते प्रत्यय आएगा तो आते में कुछ नहीं करना है। अन्विकरण कर्तरी अदादे लुक विकर्ण से और व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत लगा के जोड़ देना है तो बनेगा दुषाते। दुषाते गुण की प्राप्ति का निषेध हो ही गया है। अब अंत्य प्रत्यय आएगा। अंत्य प्रत्यय में अन्विकरण कर्तरी अदादे लुक विकर्ण से नामिन शोभदाय लघु से गुण की प्राप्ति सर्वेशा मात्मने नुत्तमे पंचम्य से गुण का निषेध। अब यहाँ पर नया सूत्र लगेगा आत्मने चा नकारात। आत्मने चा नकारात से नकार का लोप हो जाएगा तो बनेगा दुष्ते। दुष्ते। फिर उसके बाद में से प्रत्यय आता है। अब से प्रत्यय में विशेष ध्यान रखना है कि हमको करना क्या है। से प्रत्यय विशेष हमारे बीच में आ रहा है, सावधानी रखेंगे आप लोग। अब परस्मय पद होता तो सी आता, परस्मय पद होता तो सी आता, यहाँ पर से है, बात दोनों की एक सी है। परस्मय पद होता तो नामिनस चोपदाया लघु सूत्र से गुण हो जाता, आत्मनेपदी है तो गुण का निषेध हो जाएगा। अब ध्यान से सुनेंगे, दुस धातु है और ते, से प्रत्यय आया है। से प्रत्यय के आने पर दो काम, सबसे चार काम पहले कर लीजिए। अन्य विकरण कर्तरी अदादेर लुक विकर्ण से दो काम हो गए, अन्विकरण किया, अन्विकरण का लुक कर दिया। अब नामिनस चोपदाया लघु हो सूत्र से गुण की प्राप्ति सर्वेशा नुत्तमे सर्वेशा मात्मने नुत्तमे पंचम्या सूत्र से गुण का निषेध। अब हमारे सामने स्थिति है दुस धन से, पीछे सूत्र पढ़े थे अपन सढ़ो का से, सढ़ो का से, सा और ढाके स्थान पर का होता है, सढ़ो का से, सा और ढाके स्थान पर, सा और ढाके स्थान पर का होता है सा पड़े रहने पर। तो परस्मय पद में सी भी सा है और आत्मन में से भी सा है, तो मूर्धन्य सकार के स्थान पर का आदेश हो जाएगा। अब हमारी स्थिति है दुख धन से, दुख धन से। अब सूत्र लगेगा आगे, नामी कर पराह प्रत्यय विकारा गमस्ता शीसमनु विसर्जनीय शांतरोपी। उस सूत्र से जो से प्रत्यय लेकर आए हैं उस से प्रत्यय के स्थान पर मूर्धन्य सकार आदेश हो जाएगा। और मूर्धन्य सकार आदेश होने के बाद में कासा योगे छा, कासा योगे छा मिलकर के छा हो जाएगा तो बनेगा दुसे। दुसे, ध्यान रखेंगे दुसे बन गया। फिर उसके बाद में आया आथे। अब आते में कुछ नहीं करना है, केवल जोड़ देना है और बनेगा दुशाथे। अब द्वे प्रत्यय लेकर आएंगे। द्वे प्रत्यय में सावधानी रखना है। द्वे प्रत्यय लेकर आए हैं, द्वे प्रत्यय में सावधानी रखना है। चार काम सबसे पहले कर देना है। चार काम कौन कौन से करना है? सबसे पहले करना है अन्य विकरण कर्तरी, फिर करना है अदादे लुक विकर्ण से, तीसरा काम करना है नामिनस चोपदाया लगो, और चौथा काम करना है सर्वेषाम आत्मने नुत्तमे पंचम्या, सूत्र से गुण का निषेध। अब हमारे सामने स्थिति है दुस धन द्वे, ध्यान रखिएगा यहाँ पर ध्वम है ध्वम, और परस्मय पद में होता तो द्वे होता, ध्यान रखना। परस्मय पद में द्वे होता और यहाँ पर ध्वम है, थोड़ा सा अंतर को ध्यान रखना है बस। परस्मय पद में क्या होता? परस्मय पद में तो था होता, खैर आत्मनेपद ही चल रहा है इसलिए द्वे ही आएगा, वर्तमान ही चल रहा है अपना, तो द्वे आ गया। अब द्वे आने पर सावधानी ये रखना है कि अब आगे हमारी स्थिति है दुस धन द्वे। अब यहाँ पर सा जो है वह मूर्धन सकार जो है वो धुट है, और सामने जो द्वे है वो चौथा अक्षर है चतुर्थ, तो पुराना सूत्र लगता है धुटाम तृतीय चतुर्थेसु।
धुटाम तृतीय चतुर्थेशु धुटों के स्थान पर तृतीय अक्षर होता है चतुर्थ के होने पर। अब तृतीय सकार को क्या करें, उसका तो कोई वर्ग होता ही नहीं है, फिर उच्चारण स्थान पकड़ना पड़ेगा। तो टवर्ग का और मूर्धन्य सकार का उच्चारण स्थान एक है, यानी कि मूर्धा। शकार का और टवर्ग का उच्चारण स्थान एक है, मूर्धा। तो दोनों का उच्चारण स्थान एक मिला मूर्धा। इसका मतलब यह है कि ये सकार टवर्ग के परिवार का है और धुट को तीसरा अक्षर करना है तो टवर्ग के परिवार का डा हो जाएगा डकार। अब हमारे सामने स्थिति है दुड धन द्वे। अब पूर्व पद में डकार है और सामने डकार मतलब टवर्ग है और सामने तवर्ग है। अब दो सूत्र लग सकते हैं, दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। पहला सूत्र तवर्ग सटवर्गा टवर्गा, तवर्ग के साथ में टवर्ग का योग हो तो तवर्ग को टवर्ग हो जाता है, अथवा तवर्ग से चटवर्ग योगे चटवर्ग, इस सूत्र को भी लगा सकते हैं। अब आप पूछेंगे कि दोनों में अंतर क्या है? दोनों सूत्रों में अंतर यह है कि तवर्ग से चटवर्ग योगे चटवर्ग सूत्र कहता है तवर्ग के योग में चवर्ग और टवर्ग हो तो टवर्ग को चवर्ग या टवर्ग हो जाता है। और दूसरा सूत्र है उसमें तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा, उसमें कहा गया है कि तवर्ग के योग में शकार हो तो उसको टवर्ग हो जाता है। तो तवर्ग से षटवर्गा टवर्ग, तो टवर्ग आदेश हो जाता था उस सूत्र को, और इस सूत्र में दोनों के अर्थ में अंतर आ गया। वहां केवल तवर्ग से षटवर्गा टवर्गा लिखा है और यहाँ लिखा है तवर्ग चटवर्ग हो गए चटवर्ग, यानी कि वह सूत्र केवल सकार मूर्धन सकार होगा तब लगेगा, और तवर्ग से चटवर्गी हो गए चटवर्ग जब टवर्ग होगा तब लगेगा। ये दोनों में अंतर आज समझ लेना। तो दो सौ इक्यानवे नंबर का सूत्र है तवर्गस चटवर्ग योगे चटवर्ग। तो यहाँ पर डा जो है वो टवर्ग है और धा जो है वो तवर्ग है। तो तवर्ग को टवर्ग आदेश करना है, यानी धा के स्थान पर टवर्ग का अक्षर करना है। तो धा चौथे नंबर का है, तो हमें भी चवर्ग का टवर्ग का चौथा अक्षर करना है, माने ढा ढक्कन का बनाना है।
तो हमारा प्रयोग बन जाएगा ड्वे। व्यंजन मत्सरम परवर्णम नए लगाएँगे तो दुड्ढे, ये प्रयोग सिद्ध हो जाएगा। फिर उसके बाद में ए विभक्ति आएगी तो व्यंजन मत्सरम परवर्णम नए लगाएँगे तो बन जाएगा दुसे। द्विवचन में बहे प्रत्यय आएगा तो दुष्महे और बहुवचन में दुष्महे, यह प्रयोग सिद्ध हो जाएगा। पूरे रूप बनेंगे इसके दुष्टे, दुषाते, दुष्ते, द्विक्षे, दुषाते, द्विध्वे, दुषे, दिस्वहे, दुष्महे। अब उसके बाद में हम सप्तमी विभक्ति में चलते हैं। सप्तमी विभक्ति में हमें कुछ भी नया काम नहीं करना है, क्योंकि सप्तमी विभक्ति में ईत, ईया, ताम, ईरन ये प्रत्यय आते हैं। तो केवल अन्य विकरण कर्तरी अदादे लुक विकरण से और नामिनस चोपदाया लगो से गुण की प्राप्ति। और दूसरा प्रयोग हमें करना है सर्वेशा महात्मा नुत्तमे पंचम्या। और उसके बाद अंतिम सूत्र लगाना है व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत। बस दुस धन ईत को जोड़ देना है और शेष प्रयोग हमें जोड़ते हुए चलना है। दुषीत, दुषियाताम, दुषीरन, दुषीथा, दुषियाथाम, दुषीध्वम, दुषीय, दुषी वही, दुषी मही। अब पंचमी में चलते हैं हम। पंचमी में परस्मै पद और आत्मने पद में कोई अंतर नहीं है। परस्मै पद में तू आता है और यहाँ पर ताम आएगा, लेकिन परस्मै पद में ही विभक्ति जब आएगी तो वहाँ लगेगा हु धुड़भ्याम हेरधी, हु धुड़भ्याम हेरधी। और यही तवर्ग से चटवर्ग हो गए, चटवर्ग सूत्र लगेगा तो बनेगा द्विधी। अब यहाँ पर ही नहीं है तो यहाँ पर बस ये सूत्र अलग हो जाएगा, बाकी सब काम उसी के समान चलते हैं। तो दुस अप्रीतो धातु से ताम प्रत्यय लेकर आए आत्मनिपद में ताम, जो काम करते चले आए हैं वो करते चले जाना है। अन्विकरण कर्तरी से अन्विकरण, अदादे लुक विकरण से विकरण का लुक, फिर उसके बाद में नामिनस चोपदाया लघु से गुण की प्राप्ति, सर्वेशम आत्मनुत्तमे पंचम्य सूत्र से गुण का निषेध। फिर यहाँ पर सामने ताम आया है तो वही सूत्र लगेगा तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा, तवर्ग के योग में, लेकिन सूत्र में दोनों चीजें लिखी हुई हैं। स टवर्गात माने सकार हो अथवा टवर्ग हो, तो ये सूत्र तवर्ग के योग में अगर टवर्ग आए तो दोनों सूत्रों का प्रयोग कर सकते हैं। तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा, या वो वाला अभी जो बताया था पर रूप तकार से चटवर्ग योग चटवर्ग, इस सूत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं और उसका भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सूत्र बोल रहा है तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा, माने तवर्ग के योग में सकार हो अथवा टवर्ग हो, दोनों चीजें कह रहा है, इसलिए दोनों जगह प्रयोग होगा। टवर का योग होगा तो वो वाला सूत्र भी लगा सकते हैं और ये वाला भी सूत्र लगा सकते हैं, दोनों सूत्रों का प्रयोग किया जा सकता है, इसमें कोई संशय वाली बात नहीं है। तवर्ग से चटवर्ग योगे चटवर्ग और तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा, टवर्ग होने पर दोनों सूत्र आपके बीच में खुले हैं, दोनों का प्रयोग किया जा सकता है। फिर तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा सूत्र से जो ताम का ता है उसको टवर्ग बना देंगे सकार के योग के कारण, तो बन जाएगा दुष्टाम, दुष्टाम बन जाएगा। अब आताम प्रत्यय आएगा तो व्यंजन मत्सरम परवर्णम नहीं लगाएंगे तो बन जाएंगे दुसाताम। फिर अंताम प्रत्यय आएगा तो आत्मने च नकारा से नकार का लोप कर देंगे तो बनेगा दुष्ताम। अब स्व प्रत्यय आए हैं, मध्यम पुरुष के एक वचन में स्व आया है और कर्तृ वर्तमाना के एक वचन में से आया था, तो वहां पर भी सा था और यहाँ पर भी सा है, दोनों जगह एक ही काम होगा, वहां और यहाँ में कोई अंतर नहीं है। अब अंतर क्या आएगा कि वहां पर से बोलना है, यहाँ पर स्वा बोलना है। तो पुनः सिद्धि कर रहे हैं क्योंकि वे कठिन है इसलिए दोबारा दोहरा रहे हैं। मध्यम पुरुष के एक वचन में स्व प्रत्यय आया आत्मने पद में, परस्मय पद में, पंचमी में, पंचमी में और वर्तमाना का प्रयोग में एक ही सूत्र लगेंगे। अगर आपने ध्यान से वर्तमाना का से सुना है तो यहाँ पर लगा सकते हैं। सबसे पहला सूत्र लगेगा अन्विकरण कर्तरी से अन्विकरण करेंगे, फिर अदादेर लुक विकरण से विकरण का लुक कर देंगे, फिर दो सूत्र लगाएंगे अलानामिनस चोपदाया लघु सूत्र से गुण की प्राप्ति करेंगे और सर्वे सा महात्मा ने नुत्तमे पंचम्या सूत्र से गुण का निषेध। फिर सूत्र लगेगा सडो का से, सा और ढाके स्थान पर का आदेश होता है सा पड़े रहने पर। तो यहाँ पर सा क्या है? स्वा जो है वो सा है। फिर वही 150 नंबर का सूत्र, नामी कर परह प्रत्यय विकारा गमस्ता शीशमनु विसर्जनीय शांतरोपी सूत्र से फिर मूर्धन्य आदेश कर दिया जाएगा। जो सा था, स्वा का सा है, उसको मूर्धन्य आदेश हो जाएगा। और का सा योगे छा, ये सूत्र जो है उस सूत्र से बन जाएगा दुष्वाह, दुष्वाह। फिर आताम प्रत्यय आएगा तो व्यंजन मत्सरम परवर्णम नए दुसाथाम। फिर ध्वम प्रत्यय आएगा तो वही ध्वे जैसे में काम किया था वही काम यहाँ पर करना है। अब पुनः एक बार रिवीजन कर रहे हैं, अंतर वहां पर ध्वे था और यहाँ पर ध्वम है, परिवर्तन कुछ भी नहीं है, पर रिवीजन इसलिए कर रहे हैं कि आपको पक्का हो जाए। तो यहाँ पर ध्वम प्रत्यय आया है। सबसे पहला काम अनविकरण कर्तरी, फिर अदादेर लुक विकर्ण से, फिर नामिनस चोपदाया लघु हो, फिर सर्वेशा महात्मा ने नुत्तमे पंचम्या से गुण का निषेध। अब हमारी स्थिति है दुष्धन ध्वम, तो पीछे सूत्र लगा था धुटाम तृतीय चतुर्थेसु, धुटों को तृतीय होता है चतुर्थ होने पर। अब सकार का सकार का कोई वर्ग नहीं होता है, इस कारण से वो टवर्ग के परिवार का है, और टवर्ग के परिवार का होने के कारण टवर्गस चटवर्ग योगे चटवर्गो, यानी कि धुटाम तृतीय चतुर्थेषु से उस मूर्धन्य सकार के स्थान पर डकार आदेश होगा और डकार आदेश हो जाएगा डा के कारण तवर्ग से चटवर्ग योगे चटवर्ग, यह सूत्र भी लग सकता है। और तवर्ग से सटवर्गा टवर्ग, वह सूत्र भी लग सकता है। दोनों सूत्र फ्री है।
तो यहाँ पर जो ध्वम का धा है, उस ध्वम के धा के धा को टवर्ग का योग है। टवर्ग का योग होने के कारण धा को ढा हो जाएगा और बन जाएगा दुध्वम। दुध्वम, डुड्ढे की तरह दुध्वम। यह प्रयोग हमारा सिद्ध हो जाता है। अब आत्मने पद में उत्तम पुरुष के एक वचन में आनी प्रत्यय आएगा। आनी प्रत्यय गुणी है। अब आनी प्रत्यय लेकर आए थे, वो आनी आता था परस्मय पद में। अब यहाँ पर लेकर आएँगे आई आई आ वही आ मही, तो वो भी गुणी था और ये भी गुणी है। और यहाँ पर अब निषेध नहीं होगा, तो यहाँ पर शुरू से काम कर रहे हैं। दुष्धन आई, पहला काम अनविकरणा कर्तरी से अनविकरण, दूसरा काम अदादेर लुक विकरण से विकरण का लोक, और तीसरा काम गुण नामिनस चोपदाया लघु सूत्र से गुण करना है, निषेध नहीं होगा। और व्यंजन मत्सरम परवर्णम नए लगा के जोड़ देंगे तो बन जाएगा द्वेषई, फिर द्वेषा वही, फिर द्वेषा महेई। इस प्रकार से ये प्रयोग सिद्ध हो जाते हैं। आज का समय लगभग पूरा होने वाला है, इसलिए ह्यस्तनी का प्रयोग हमारे बीच में अवशेष बचा है। कोशिश करते हैं कि वो भी आपके बीच में हो जाए। तो यहाँ पर अब ता प्रत्यय लेकर आएँगे, ता। अब ता प्रत्यय लेकर आए हैं तो ता प्रत्यय में क्या करना है, वहाँ पर तो हमने व्यंजना दिश्यो लगा दिया था, व्यंजना दिश्यो से उसका लोप कर दिया था, दी और सी का लोप हो जाता था। लेकिन यहाँ पर दी और सी का तो लोप होना नहीं है, तो ता प्रत्यय है। तो ता प्रत्यय में क्या करना है, दुष धन अप्रीतो, धातु से ता प्रत्यय लाए हैं। सबसे पहला काम अनविकरणा कर्तरी, दूसरा काम अदादेर लुक विकरण से विकरण का लोप, तीसरा काम गुण की प्राप्ति, चौथा काम गुण की प्राप्ति का निषेध। अब यहाँ पर दुष है, धनता है। अब यहाँ पर तवर्ग से सटवर्गा टवर्गा सूत्र लगाएँगे और उस सूत्र से हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो ता है उस ता को टा कर देंगे और धातु के आदि में अड धात्वादिर ह्यस्तन्य दत्तनी क्रियाति पत्ती सु सूत्र से अटका आगम कर देंगे तो बन जाएगा अदुष्ट।
अदुष्ट। फिर ताम आताम प्रत्यय आएगा तो जोड़ देंगे व्यंजना व्यंजन स्वरम परवर्णम नहीं से तो अदुषाताम। फिर अंत प्रत्यय आएंगे तो आत्मनेचा नकारा से ना का लोप कर देंगे। फिर थास प्रत्यय आएंगे तो जैसे पहले बनाया था दुष्ट, ऐसे ही बनाएंगे अदुष्टा। एक सूत्र सकार और भी सृष्टा सूत्र और लग जाएगा। फिर द्विवचन में अदुषाथाम, फिर बहुवचन में ध्वम प्रत्यय आएगा तो ध्वम प्रत्यय में पुराने की तरह अदुध्वम। फिर ई प्रत्यय आएगा तो व्यंजन मस्वरम परवर्णम लगाएंगे तो अदुषी। फिर बही प्रत्यय आएगा तो अदुष्मही, अदुष वही और अदुष अदुष्मही। इस प्रकार से इस दुष धातु के प्रयोग पूरे हो जाते हैं। आत्मने पद परस्मै पद में दुष धातु के प्रयोग में अन के स्थान पर उस आदेश होकर नया काम होता था, इसलिए वहां पर दो रूप बनते हैं। यहाँ पर एक ही रूप बनेगा अदुषन और अदुषुहु, ये दो रूप बनते हैं। बाकी इसके पूरे रूप आपके द्वारा सिद्ध हुए। दुष धातु का मतलब है अप्रीतो, प्रीति नहीं करना, यानी कि द्वेष करना, इसका अर्थ है। अब आगे जो सूत्र हमारे बीच में आ रहा है उसमें पुरानी धातुएं जितनी हैं वो आपके बीच में आएंगी, जिनको आप पढ़ चुके हैं। अंतर केवल इतना है कि सम उपसर्ग के कारण उन धातुओं को आत्मनेपद हो जाएगा। तो जिन जिन धातुओं को आत्मनेपद होगा, आप ये 700 नंबर का सूत्र समझ लेना अच्छे से, और उसके बाद फिर उनको आदेश करने की कोशिश करना, चलाने की कोशिश करना कि आत्मनेपद में क्या चलता है क्या नहीं चलता है। तो कल आपकी परीक्षा की घड़ी है कि 700 नंबर के सूत्र में जिन धातुओं के नाम यहाँ पर बताए जा रहे हैं, बस उन धातुओं को आत्मनेपद में रूप चलाना है। तो सम उपसर्ग के कारण ये धातुएं आत्मनेपदी हो जाएंगी, जिनकी चर्चा हम अगले सत्र में आपके बीच करेंगे। तब तक के लिए वंदना, जय जिनेंद्र, सबका यथायोग अभिवादन।